Hello students, myself C S Preeti Malik Singh और आज मैं आपके सामने एक इंपॉर्टेंट अनाउंसमेंट लेके आई हूँ। और वो इम्पोर्टेंट अनाउंसमेंट काफ़ी दिनों से बच्चे वेट कर रहे थे, लेकिन जब तक इंस्टीट्यूट कोई अपनी तरफ से ऑफिशियल अनाउंसमेंट ना कर दे, मुझे वो चीज़ अच्छी नहीं लगती कि मैं आपको स्पेसिफिकली कुछ भी र्यूमर्स में रखूँ जब तक क्लियरिटी ना हो। क्योंकि देखिए एग्ज़ाम्स जो लेने वो इंस्टीट्यूट को लेने हैं, इससे पहले हम बच्चों को क्यों डिस्टर्ब करें। हाँ, बच्चों के सामने मैं कई बार आई हूँ लेकिन Classes को लेके, बट आज इंपॉर्टेंट अनाउंसमेंट क्योंकि डिक्लेयर हो गया है तो हमने सोचा कि आपको बता दिया जाए। अब ये देख लेते हैं कि इस इंपॉर्टेंट अनाउंसमेंट में है क्या। जो हमारे C S exams as usual बहुत सालों से June सेशन के June में ही होते थे और जिनकी डेट भी आ चुकी थी, उसकी डेट आप एज यूजुअल है फर्स्ट June से टेन June तक, लेकिन ड्यू टू द कोविड ये अब क्या कर चुके हैं, पोस्टपोन हो चुके हैं और June सेशन के एग्ज़ाम्स अब आगे बढ़ के जुलाई में शिफ्ट हो गए हैं। तो हम कह सकते हैं कि June में जो सी एस के एग्ज़ाम्स होने थे वो अब क्या हो चुके हैं, पोस्टपोन हो चुके हैं और आगे एक्सटेंड हो गए हैं in the month of July. दूसरा मुद्दा ये उठता है कि ये Exam किस किस के लिए पोस्टपोन हुए हैं। तो अगर हम इसमें क्लैरिटी की बात करें तो फाउंडेशन, एग्जीक्यूटिव, प्रोफेशनल प्रोग्राम और जो पोस्ट मेंबरशिप क्वालिफिकेशन प्रोग्राम्स कर रहे हैं उनके लिए ये क्या हुए हैं, पोस्टपोन हुए हैं। लेकिन उसी के साथ साथ मैं एक बात आपके सामने एड ऑन कर देती हूँ, C S double E T के Exam की अभी इसमें कोई क्लैरिफिकेशन नहीं है, तो उसके ऊपर मैं कोई चर्चा भी नहीं करना चाहूँगी। जब तक कि इंस्टीट्यूट अपनी तरफ से कोई ऑफिशियल अनाउंसमेंट ना कर दे, उससे पहले बच्चों को हम किसी तरीके की कोई भी लाइक हम डेट या कुछ भी नहीं बता सकते। जब तक इंस्टीट्यूट आएगी, इंस्टीट्यूट का नोटिफिकेशन आएगा, वो पब्लिश होगा, उसके बाद ही हम बता पाएंगे कि कब एग्ज़ाम्स होंगे। लेकिन हाँ, जहाँ तक लगता है कि अगर फाउंडेशन का Exam एक्सटेंड हुआ है तो होप सो हो सकता है, चांसेस हैं, बट अभी कोई क्लैरिटी उसके ऊपर नहीं है। जब भी कोई क्लैरिटी आएगी तो हम उसके साथ फिर दोबारा से आपके सामने आएंगे। तो फिर मैं क्रक्स में एक बार आपको पूरा सम अप कर देती हूँ कि क्या हुआ है। जो एज यूजुअल June 2020 सेशन के जो एग्ज़ाम्स थे वो अब क्या हो चुके हैं, वो अब पोस्टपोन हो चुके हैं और June 2020 से वो पोस्टपोन होके जुलाई में शिफ्ट हो गए हैं। अगर हम डेट की बात करें तो सिक्स्थ जुलाई से वो कमेंस होने स्टार्ट होने हैं, जो कि पहले फर्स्ट ऑफ June से होने थे। फर्स्ट June से टेन June तक एग्जाम्स थे, जो कि अब सिक्स्थ जुलाई ऑनवर्ड्स क्या कर चुके हैं, वो स्टार्ट कर चुके हैं। उसी के साथ साथ यहाँ पे जो डिस्कशन हुआ है, यहाँ पे जो ये अनाउंसमेंट आया है किसके लिए आया है, तो ये आया है आपके फाउंडेशन के लिए, एग्जीक्यूटिव के लिए and professional program as well as post membership membership qualification program के लिए। उसी के साथ साथ मैं अपनी वाणी को विराम देती हूँ। होप सो आपको ये अनाउंसमेंट पता चल गया होगा। Thank you, have a nice day और अब अपनी आगे प्रिपरेशन करते रहें। उसी के साथ साथ मेरी नेक्स्ट वीडियो आने वाली है, रिलीज़ होने वाली है, जिसमें आप समझोगे कि अब हमारे Exam Postponed हो चुके हैं तो हम क्या करें। तो आप वो भी वीडियो ज़रूर देखें, उससे आपको कहीं ना कहीं एक अच्छी गाइडेंस मिलेगी। Thank you, have a nice day.